हेलो बच्चो कैसे हैं आप लोग अच्छे हैं तो आज का लेक्चर है कि एक्स्टेंड़ ओब्जेक्ट का इमेज कैसे बनाते हैं इसके पहले वाले में हम लोग पॉइंट ओब्जेक्ट का इमेज बनाये थें अब क्या बनाएंगे एक्स्टेंड़ ओब्जेक्ट का इमेज किस मीरर में तो प्लेन मीरर यानि प्लेन मीरर में एक्स्टेंड़ ओब्जेक्ट का इमेज तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक्स्टेंड़ ओब्जेक्ट जो होते हैं उसके इमेज कैसे बनते हैं extended object तो already जानते हैं extended इसको extended बोलेंगे बड़ा हो क्या sun क्या है extended object है और point object के बारे में तो जान चुके हैं extended object का image extended object का image plane mirror में यह plane mirror है और इस plane mirror का यह surface painting है और plane mirror में कौन object रखें extended object तो माल लेते हैं यहाँ पर कोई extended object है इसका नाम देते हैं AB जो है वह extended object है और इसका image बनाना है तो already जानते हैं आप लोग कि किसी भी object का image plane mirror में जितनी distance पर object उतनी distance पर image तो अगर इस point की बात करें image draw करने के लिए तो इसका image इधर कहीं बने का same distance पर यानि इतना यहां से light ray ऐसे बहुत सारे light ray यहां से निकलेंगे यहां से जो light ray नर्मल की ओर जाएगा वह तो नर्मल पर ही return हो जाएगा आगे cure बढ़ाएं तो वह इधर जाएगा कुछ ऐसे भी ray होंगे जो ऐसे जा रहे हों तो जितना angle पर गया return हो जाएगा यहां पर appear to meet कराएंगे इधर जाके मिलेगा यह तो reflect होके light इधर चली जाएगा तो इस point का image यहां पर बना जितना distance पर है उतना ही distance पर बना उसी तरह इस point से जो light ray चलेंगे कुछ ऐसे light चलेंगे तो अगर यह normal है इस plane mirror के according अगर यह normal है इस पर normal तो यह तो इसी पर return हो जाएगा कि एपेर करेंगे इसको काल्पनिक रूप से आगे बढ़ाएंगे तो इधर जाएगा यह तो इधर चला जाएगा कुछ ऐसे भी ग्रे होंगे जो इधर जा रहा होंगे reflect करेंगे जाके मिलेगा तो इसका इमेज यहां बना इतो reflect करके इधर चलाए तो जितना distance पर object है उतना ही distance पर image बन गया किस object का extended बड़ा object बड़े object है a b object है उसका image क्या बन गया a dash b dash ध्यांदी same distance पर बना है same size का बना है हम लोग बहुत तरह से बना सकते है ray diagram कीच के हम लोग बहुत तरह से बना सकते है इसी में एक और आता है कि अगर यह plane mirror है यहाँ पर कोई object रखा हुआ है यहाँ पर कोई object रखा हुआ है ये भी इसकी image ड्रो करनी है इसमें तो तो पहले ही जान चुके हैं कि plane mirror में जो image बनता है वो हर एक जो इसकी rule है जितना distance पर object उतना ही distance पर image वो flow करेगा चाहे हो कोई object यह इतना distance पर है तो इसका image अगर इधर हम ड्रो करें तो इधर उतना ही distance पर बनेगा इस point का हम अगर image ड्रो करें तो इधर उतना ही distance पर बनेगा जितना distance पर object उतना distance पर image यहाँ तो ray diagram खिच लिजे अब तो जान गया इस point का अब इसका boundary पता चल गया तो ray को भेजी मिट कराएगे image बन जाएगा यहाँ से जो light ऐसे चलेंगे reflect हो जाएगे virtual रूप से मिलाएगे इधर जाके मिलेगे इसमें भी कुछ ऐसे ray होंगे ऐसे गये यह तो reflect कर गये virtual रूप से मिलाएगे यहाँ यानि image बन गया अब देखिए एबी object है इसका image बन गया a dash b dash कैसे बना है देखेगा इसमें दिख क्या रहा है यह left से right की ओर जूका हुआ है और जो image जूका है वह right से left की ओर जूका हुआ है यानि इसमें पार्स परिवर्तन की घटना हो रही है laterally inverted in nature इसमें जो घटना हो रही है वह एक पार्स परिवर्तन की ओर रही है यानि अगर plane mirror के सामने अगर हम लोग आए तो उसमें जो image बनेगा अगर हम mirror की ओर जूके तो उसमें जो हमारा image बनेगा वह हमारे तरफ जूकेगा यानि हम जूकेंगे इधर उन लगेगा कि इधर से जूका है duplicate image तो image जो बना तो plane mirror में image जो बने है उसकी क्या इसमें कैसे कैसे बने हैं तो यह बना है कालपनिक बना है सीधा बना है जितना दूरी पर बस्तु है प्रतिविम उतना ही दूरी पर है same size है इसकी आकार बराबर है और laterally inverted in nature की है यानि क्या लिख सकते हैं कि जो image बना है वह same size और कैसे है virtual है और erect nature का है यानि virtual and erect nature of image जो image बना है वह कैसा बना है कालपनिक और सीधा बना है same size size of image इसकी size क्या है same है same distance पर बना है same distance of image distance same है और क्या है laterally inverted in nature laterally inverted in nature यानि इसमें पार्ष परिवर्तन की विखटना है यानि plane mirror में एस सब condition होते हैं हर एक object के लिए और अगर इसमें देखा जाए इसकी magnification निकाले तो magnification तो already जानते हैं height of image upon height of object तो same height है जिते दस centimeter का अगर object तो दस centimeter का image value क्या आ जाएगा एक centimeter का object तो एक centimeter का image क्या हो जाएगा यानि इसकी magnification जो होगी वह क्या होगी 1 होगी magnification क्या होगी 1 होगी हाँ अब अगर कहें कि इसकी magnification जो है वह positive होगी plus 1 या minus 1 तो height हाइट की अगर बात कर किदर इसमें तो condition होते हैं कि उपर है तो उपर बना है कि नीचे उपर तो plus 1 अगर image हम देखें यह कहां बना है उपर या नीचे हम height का magnification क्या सो करता है object से कितनी गूनी अधिक कितनी गूनी बड़ी कितना दूर नहीं तो height अगर उपर उपर का distance plus तो उपर है plus यानि magnification क्या होगा plus 1 तो यह हो गया extended object का image कैसे बनते हैं क्या बिटा दे नोट कर लीजिए मिटा देखें अब देखें इसमें आता है clock problem clock problem में कुछ question है देखें मालेते हैं एक घड़ी है घड़ी में कुछ बज रहे हैं कुछ टाइब हो रहे हैं और वह कैसा गड़ी डीजिटन एं अगर प्ले मिरर में देखी तो कब आजएगा कि छे बाइव कहई कई को बजएगा तो 6 ऐसे दिखाएगा कि माँनियर तो दिघाएगा नहीं है कि इसका Karma रूह कि आठ सकता है तो वेत्री फासे नहीं तो को भंच रहा है तो भिटति नहीं है क्योंकि इसका इमेज इसका इमेज तो यहां बनेगा ऐसे किलियर है इस पॉइंट का इमेज किधर बनेगा इससे दूर है तो इधर बनेगा कि इधर दूर है तो दूर बनेगा यहां यह नए दीख है तो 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 यानि यहां ऐसे बन जाएगा इस पॉइंट का तरी तो बनिये गया यहां यहां वैसे ही होंगे यानि यह अब अब अधाई साथ एफ बच जाएगा कि एफ कौन टाइम है नहीं चले आते हैं प्लॉक प्रोब्लम में अगर सुई वाला घड़ी हो उसमें हम लोगों देखना है यहां एक घड़ी है कि यहां पर प्लेन मिरर वर्खा हुआ है इस प्लेन मिरर में देखकर बताना है कि इसमें कितना टाइम हो रहा है अगर इसमें नो बज रहा है कितना टाइम हो रहा है नो नो बज रहा है तो इस प्लेन मिरर में कितनी टाइम दिखाएगे तो इमेज बनाएंगे यह गोला का इमेज रेक्टेंगल गोला है तो गोले न बनाएगा सिम साइज का बनाएगा गोला यहां बना देगे अब देखिए यहां पर यह नो है यह बारत अब देखिए थोड़ा हम लोग काम करतें इसका इमेज कैसे बनाएगा यह पॉइंट है बीच में होल बीच में सेंटर है तो बीच में होगा इस पॉइंट यह पॉइंट इस मिरर से काफिर दूरी पर है दूर है तो दूर बनेगा कि पास बनेगा दूर यानि इधर बनेगा इस पॉइंट का यहां बनेगा, इस पॉइंट का यहां बनेगा, और इस पॉइंट का यहां, यानि इसका इमेज यहां बनेगा, इस डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में बनेगा, लेटराली इन्वर्टेड इन नेचर यह स्ट्रेट है तो यह स्ट्रेट बने अब देखी कितना बज गया यह नौ बज रहा है बज गया तीन यानि नौ बजे को प्लेन मीरर में अगर देखें तो वह तीन बजे दिखा देगा नौ बजे को अगर हम लोग देखें तो वह कितना दिखा देगा तीन तो कोश्चन एक दे रहा है बनाईएगा अगर आपका तीन बज के तीस मिनट चालिस सेकेंड हुए हैं तो बताना है प्लेन मीरर में प्लेन मिलर में कितना बज़ के कितना मिनत और कितना सेकेंडm दिखाएगा सब कीज़े करे देखिए ढब देखे इसमे सेकेंड है और सेकेंड मिनत और घंटा की सुए है तो हम लोग सीधी सीधी कैसे बना लेते हैं बारे बजे में से घाटा लेते हैं बारे बजे बारा बज रहा है इसमें बारा को बारा बजे को अईसे भी नोट सकते हैं एगारे बज की 69 मिनट इसमें सेकेंड आ जाएगा तो यह गारे है तो बारे हो जाएगा क्या ऐसे भी लिख सकते हैं इसमें से भी घटा सकते हैं एंसर अमनों को में जाए देखिए कैसे निकाल लें तीन तीस चारीज सब्ट्रैट करते हैं कितना हो जाएगा जीरो दो यानि 20 सेकेंड दिखाएगा चालिस सेकेंड जो दिख रहा है वक कितना हो जाएगा 20 नौ दो एगारा में से दो गया आठ तिन एक आठ आठ नो दस एकार आठ हो गया आठ यानि आठ बज के 29 मिनट 20 सेकेंड आठ बज के 29 मिनट कितना सेकेंड 20 सेकेंड यानि जो एगार तीन बज के 30 मिनट 40 सेकेंड हुए है वो आठ बज के 29 मिनट 20 सेकेंड होगा ऐसे ही जो देगा कोश्चन आप लोग बना सकते हैं अब देखिए यह रहा क्लॉक प्रोग्लम लोग बना सकते हैं मिटा दे अब इन हम लोग को देखना है कि plan mirror का हें extended object का हें कि the observer observing himself यदि observer खुद अपने को अगर plan mirror में observe कर रहा हो तो उसकी पूरी image किसी मिरर में देखना है तो मिरर की minimum size क्या होनी जाए यानि कम से कम size क्या होगा कि वह बेक्ती वह body अपने को जब खुद खुद लोकेट कर रहा ह। तब की बात कर रहा ह। अपने को खुद पिलिन mirror है इसमें अपने को देखना चाहता है तो इतना बड़ा mirror में हम तो पूरे अपने body को नहीं देख सकते हैं अगर मालिजे हम 6 feet के हैं तो कितना feet की mirror होनी चाहिए तो यह तो already आप लोग जान चुके हैं कि mirror की size जो होनी चाहिए object की size की half होनी चाहिए तो half size का मतलब 6 है तो 3 feet होगा लेकिन हम लोग question के रूप में इसको explain करके बनाएंगे तो question क्या है मिटा दे मिटा दिये अ बोगा है of height h want to see his full cutable image in plain mirror then to find minimum minimum height or length of mirror, plane mirror, required then to find minimum length of minimum length or height of plane mirror required यानि question जो दिया है कि एक body है जिसकी height है h और उस body के उस body जो वो body जो है plane mirror के सामने है तो क्या बताना है कि कम से कम कितनी length हो कि वो सर से लेके पैर तक माथे से लेके चरन तक अपना image देख सके क्या तो ध्यान दीजेगा ड्रो करते हैं हम लोग माले ते या object है इसकी height जो है h है पहले इसे दे रखा है और इस height यह object है एच हाइट का है यह चाहता है बहुत इसको है कि हम अपना image एक बार में पूरा का पूरा देखें पूरा का पूरा देखें तो सबसे पहले हम क्या लेते हैं इसी height का एक mirror ले लेते हैं इसी height का क्या ले लेते हैं ले लिए यहां से इसकी distance है मालेते है इसकी distance है L कितना distance पर रखा हुआ है L distance तो एक बार बताए इसकी जो image है वह mirror से कितनी distance पर बनेगी? L जितना distance पर object उतनी distance पर image तो जितना L distance पर बनेगी यहां से कितना डिस्टेंस पर बनेगा यानि इधर इमेज जो बनेगा इसकी वह कितनी डिस्टेंस पर बनेगी अब देखे अब कैसे बनेगा रे डाइग्राम खीचेंगे बनेगा तो वहीं या हो गया इसका यहां हो गया इसका आई यहा उसका फूट पर भी ऐहां जो इमेज बनेगा इसमें वहीं होगा इधर पर होगा यहां कि बनेगा यहां इसकी आई बनेगी फुट बनेगा एस में लिख देते हैं देखे कैसे बनेगा अगर इसकी माथे का इमेज देखना है या अपने माथे को देखना चाहता है तो यहां से लाइट यहां से लाइट यहां से लाइट यहां से लाइट ने ट्रेवल करके इस मीरर प रेवल किया अब reflect करके जब नेत्र तक आएगी आँख के पास आएगी तब तो यह अपने सर को देख पाएगा यानि reflect करके ऐसे incident हुआ आया reflect करके आँख तक आया तो क्या दिखाए दिया head इसके ऊपर mirror की आव सकता है नहीं है अगर इस mirror को और नीचे ला ले तो सर कट जाए सर कटेगा नहीं उन्हें सर दिखाए नहीं देगा तो इसका मतलब है कि इधर mirror रखने की कोई आव सकता नहीं है अब पैर की बात करते हैं अगर यहां से इसकी फूट है पैर देखना है यहां से light travel किया अब यह पैर से चलने वाली light रे नित्र तक आएगी तब तो अपना पैर को देखेगा अच्छा एक बात देखे पैर से पैर को देखना है तो पैर से आना चाहिए अब यहां पर एक रुख जाई एक किस्टिक यहां थोड़ा देख हेड से चलना light रिफ्लेक्ट होके आँख तक आया अब इसको आँख को यह नहीं लगी यहां से दिखाई देगा कहा इसको लगेगा कि यह light यहां से आ रही यहां से आ रही यह light यहां से इसका मतलब यह इस नेत्र के पास जो यहां से light आया वह लगेगा कि यहां से आ रही इसका मतलब यहां इसकी सर बना हुआ दिखाई देदेगा उसी तरह यहां फूट से चलना रिफ्लेक्ट होके इसके आँख तक गया तो इसको लगेगा कि यहां यहां से आ रही यानि अब वो उपर यानि इधर तो mirror रखने क्या हो सकता नहीं इधर अगर mirror है तो और नीचे की चीज़ दिखाई देगा अगर है तो लेकिन हमको कम से कम length चाहिए तो यहां से light travel किया reflect होके गया इधर mirror की कोई आउसा यानि हमको mirror इतना ही चाहिए यानि इसी की length अगर मिल जाए तो already length तो जानबे करते हैं अगर object है h तो इसकी length h by 2 आए गया यह अनसुद क्योंकि पहले ही पता है कि अगर observer observing himself observer खुद plane mirror में अपने को देखता है अगर पूरा का पूरा देखना चाहता है तो अपने height का half length की अगर mirror होगी तो पूरा का पूरा देख लेगा लेकिन देखें यहाँ पर हम लोग लाते हैं इसको draw कर लेजिए ऐसे किछ दिया यहाँ नार्मल होगया यह जो है इस point का नाम देदेते हैं A B और इस point का नाम देदेते हैं C इस point का नाम A dash B dash और क्या C dash इसका नाम देदे दिए P Q R I इसमें काम करते हैं इंट्रेंगल में काम कीजिए इंट्रेंगल A dash B B dash A A dash B B dash दिख रहा है A dash B B dash और इस ट्रेंगल में काम कीजिए P B B Q P B Q तो देखिए थोड़ा सा ध्यां दिन यह एंगल बड़ा वाला में गई और छोटा वाला में कमन है दूसरा कि यहां 90 तो यहां कितना 90 तो दो एंगल इक्वल तो सिमिलर तो सिमिलर ट्रेंगल के जो साइड साइड का रेशियो बेश बेश का परपेंडिकुलर परपेंडिकुलर का रेशियो इक्वल होता है यानि अल्रेडी तो आप तो देख लिए तो हम डारेक्ट बोल दें कि इतना अपोन इतना बराबर परपेंडिकुलर परपेंडिकुलर का रेशियो बेश बेश का रेशियो इक्वल होगा अब परपेंडिकुलर का देख लिएचे परपेंडिकुलर A डास बी डास अपोन इसका परपेंडिकुलर PQ बराबर बेश बरा वाला का बेश क्या होगा B-B छोटा वाला का बेश क्या होगा BQ clear अगर मान लेते हैं इतना को X मानते हैं और इतना को Y तो अगर X और Y को add कर दे तो हमरा mirror की जो minimum size है वह पता चल जाएगा लेंथ जो है तो इतना यहीं PQ के जगा हम लिख सकते हैं X A-B-X बराबर B-B इतना L इतना L तर 2L और BQ B से Q कितना है L L से अल गया तो क्या बचा यहां देखे बचा A-B- बराबर आ गया 2X यानि A-B- इतना इसका भैलू हो गया कितना 2X अब चलिए उसी तरह इस में आए Intrangle इधर मिटा देखें उसी तरह यहां देखें इस ट्रेंगल में Intrangle B-B C- Entrangle Q-B-R Q-B-R में देखें यहां भी यहां पूर्ण कमन है दोनों में यहां 90 तो यहां 90 हैं तो इसमें भी Perpendicular Perpendicular का Ratio Base Base का Ratio Perpendicular बोलिए B-C- बटा Q-R बराबर Base BB- BB- बटा B-Q B-Q B-C- बटा Q-R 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 वाइन है Y is called to BB- का भैलू देख लो भाव BB- L जोड L 2L बटा B-Q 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 का भैलू B-Q का भैलू कितना L से L गया B-C- का भैलू हो गया 2Y यानि B-C का मतलब या 2Y तो एक बार बताए 2X पलस 2Y कर दे तो Size Height of Image होगा Height of Image Represent कर रहा है 2X पलस 2Y कि किसके बराबर है H इसी के बराबर नहीं होगा अच्छा अगर Height of Mirror की बाद किया जाए तो वह कितना होगा X पलस Y Mirror की बाद किया रहते है X पलस Y अच्छा चलिए यहाँ पर ध्यान देना 2X पलस 2Y बराबर H है टू टू कमन ले ले तो X पलस Y बराबर H तो हमको अगर X पलस Y का भैलू चाहिए तो रोक लेते हैं X पलस Y बराबर H भाई यानि X पलस Y का भैलू कितना आ गया H भाई यानि Height कितनी होनी चाहिए Mirror की Object की आदे 5 मीटर का है तो 8 मीटर की होनी चाहिए 10 का है तो 5 की होनी चाहिए क्या Note कीजिए A body Standing Midway Between A wall Of height H And Plain mirror Plain mirror और wall के बीच में एक body है बीचो बीच में body है Then To find करना है Minimum Length of Length या height Of mirror Required That Can That Object Your body Can see Full image Of object अब Object का Full image बनना चाहिए क्या तो एक body है वो कहा है Wall और mirror के बीचो बीच है तो उसके लिए जो mirror की Size क्या हो Sorry Mirror में उस wall को पूरा का पूरा देखना है कितनी height की है H height का wall है तो बताना है कम से कम कितनी height की कितनी Size की Mirror होगी थोड़ा सा change है पहले वाले में था Observer Observing himself Then Calculate करनी थी Minimum Height of mirror आप देखिए यहाँ पर माल लेते हैं एक plane यहाँ wall है यहाँ wall है इस wall और एक plane mirror यहाँ plane mirror हो गया कितना ही Size का plane mirror ले लिए अब देखिए इस plane mirror और wall wall की height कितनी है H है इसके बीचों बीच एक observer observing कर रहा है इस wall को अपने को नहीं wall को देख रहा है यहाँ से इसकी length माल लेते हैं एक observer यहाँ है जो खुद इसको observe कर रहा है अब देखिए इसकी image अब देखिए इसकी image अब देखिए इक बात जानते हैं तो यहाँ से उतना ही distance पर image बनेगा यहाँ से L distance पर है तो L distance पर ड्रो करते हैं करेंगे करेंगे देखिए पहले बनेगा कैसे image अगर इस top boundary किलियर करते हैं यहाँ से light चलके इस observer के आँख तक आएगी तबना इसको इधर देखेगा यहाँ से चलने वाली light ray यहाँ से जो light चली मीरर पर टकराई टकराने के बाद इसके नित्र तक आई तो इस observer को लगेगा कि वह इधर से आ रहा है इधर से पहले बना लेते हैं यहाँ से L distance पर image बनेगा किसका image होगा वाल इस सुवाल का L distance पर image हमने बनाया यह हो गया दिवाल कितना length पर है L अब देखें कैसे बनेगा ray diagram से हम लोग देखें देखें कैसे बनेगा ray diagram इस top से जो light चलेगी तो इस mirror पर टकराने के बाद इस observer के आँख तक आएगी और इस observer को लगेगा कि यह light ray जो है वह यहां से आ रही है इस observer को लगेगा कि यह जो light ray है इसके पास जो आ रही है वह यहां से आ रही है इसका मतलब इधर mirror रखने की कोई आउ सकता नहीं इधर mirror हो या नहीं हो फिर भी इस top का image यहां बना देगा तो अब देखना है कि यहां से light आया ऐसे है हाँ इसकी अब boundary के लिए किजिए यहां foot की यहां से चलने वाली light ray ऐसे चलेगी light ray यहां से travel की इस दिवाल कि यहां से दिवाल है यहां से light चला अब incident होके यहां से reflect होके आँ तक आएगा observer के इधर mirror रखने की कोई आउ सकता light travel किया incidence हुआ incident ray यह reflected ray आपतित किरन परवर्तित किरन हुआ इसको लगेगा कि यह light ray यहां से आ रही है इसका मतलब इस observer को यह दिवाल यहां दिख जै समय तो रहा है कि यहां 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 एक दिवार है यहां हम खड़े हैं और यहां पर एक mirror है इस mirror में इस mirror में दिवाल का image बनाना है तो यहां पीछे दिवाल है mirror है टॉप से आया नेत्र तक आया टॉप दिख गिया यहां नीचे से फुट से लाइट किया आप तक आया दिख गिया तो इधर mirror रखने की कोई आवस्यक्ता नहीं है इधर mirror हो या ना हो हम इस इस war का image यहां बना सकते हैं क्या तो ध्यान देना है इसमें हम लोग सरे इस दिवाल का image बनाया इधर mirror रखने की कोई आवस्यकता नहीं है चलिए हम को इसी की length पता करनी हाइट पाता करने कि इस मिरर की हाइट अच्छा एक बात बताएए एल डिस्टेंस पर है इमेज कितना पर बना होगा दिवाल है एच हाइट का दिवाल की हाइट या इमेज की हाइट कितनी होगी एच होगी होगी कि नहीं होगी अब देखे यहाँ पर एक ड्रोइन कर लेते ह इसको मिला देते हैं स्ट्रेक लाइन में इसका नाम दे देते हैं यहाँ दिवाल A B है इसका इमेज बन गया A डैस B डैस इस पॉइंट का नाम P इसका Q इसका R अबजर्बर O है इसका नाम कुछ दे दीजे P Q R S S दे देते हैं चली काम करते हैं उसी तरह इसके पहले वाले में जैसे देखेते हैं सेम टू सेम वही से काम कर रहे हैं देखे इस ट्रेंगल में काम करते हैं A डैस O S A डैस O S एंड ट्रेंगल P O Q इनमें काम कर रहे हैं तो आप लोग देख चुके होंगे यहां यहां एंगल जन हैं दोनों में कमन हैं एक एंगल जन हैं दोनों ट्रेंगलों में कमन हैं यहां 90 डिगरी है तो सीमिलर तो सीमिलर होगा तो पर्पेंडिकुलर पर्पेंडिकुलर का रेशियो बेस बेस का रेशियो पर्पेंडिकुलर चले पर्पेंडिकुलर पर्पेंडिकुलर का पर्पेंडिकुलर का पर्पे बेस बताई ओ एस ओ एस ओ एस छोटा वाला का बेस ओ क्यूँ ओ क्यूँ इसका अप्शन इसका एंसर का अप्शन दे रखे हैं यहां देख लिजी पहला अप्शन है टू एच दूसरा एच बाई टू तीसरा एच बाई थिरी एच बाई फूर चार अप्शन है इसका अब तो बन ही रहा है मिला सकते हैं यहां पॉस्ट करके बनाई चलिए देखे तो एडायस एस बाटा पी क्यू पी क्यू कौन है इसको माल लेते हैं एक्स इतना दूरी को माल लेते हैं वाई चले एड़ पी क्यू के जगा क्या रखेंगे एक्स इस कल्टो ओ एस ओ से एस अब देख लिजे मिड़ वे है है पूरा अगर एल है तो यहां से यहां तब की लें यहां से यहां तक की लेंद क्या हो एल बाई टू आप देखें यह O से S तक का डिस्टेंस OS तो L और L बाई टू तो एक आधा डेल इसका मतलब 3 by 2 3 L by 2 क्या लिख दें 3 L by 2 इसका मतलब हो गया उसके बाद है OS का बाई लो O Q O Q यही न है O Q का मान क्या है L by 2 यानि यहां हम लोग बैठा दे L by 2 2 से 2 L से L A डैस S बटा X बराबर क्या बच गया 3 X को उधर बेजे A डैस S is called to 3X यानि A डैस S A डैस S है A डैस S इसका भैलू कितना आ गया 3X कितना आ गया 3X अचले उसे तरह इसमें भी काम के थी किसमें इवाला S O B डैस S O B डैस एंट्रेंगल Q O R Q O R में वाई रूल यहां इए एंगल तो दोनों में है S O B डैस Q O R इदोनों में एंगल ही है और यहां 90 तो यहां 90 सिमिलर सिमिलर है तो पर्पेंडिकुलर पर्पेंडिकुलर का बेस बेस का राशियू इक्वल तो क्या करें पर्पेंडिकुलर S B डैस S B डैस बटा क्या है Q R इसकाल टू बेस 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 पही है O S O S और इसका छोटा वाला कपिस O Q S B डैस बटा Q R Q R तो Y बाने है Y इसकाल टू O S O से S L और L बाई 2 तो 3 L बाई 2 और O Q O Q का वैलू L बाई 2 2 से 2 L से अल गया S B डैस बटा Y इसकाल टू 3 किलियर तो क्या है Y को इधर बेस S B डैस बराबर 3Y S B डैस ही न है इतना कामान हो गया 3Y अच्छा अगर इस 3X और 3Y जोड़ दें तो H के बराबर होगा 3X पलस 3Y कर दें 3X पलस या क्या है height of object है height of object height of object क्या है 3X पलस 3Y किसके बराबर है H की हमको चाहिए mirror की height तो mirror की height निकालना है mirror की height तो mirror की height X पलस Y height या size size of mirror height of mirror जो है वह X पलस Y है नहीं पता है लेकिन हम लोग को क्या पता है 3X पलस 3Y बराबर H थिरी कॉमान ले लिजे X पलस Y बराबर H तो X पलस Y थिरी उदर बेजे है H by 3 अच्छा एक्स पलस Y ही तो mirror की height है यहीं तो निकालना कितना आ गया H by 3 हाँ H यहाँ capital लिख दिये हैं capital में होगा sorry small मिल होगा क्योंकि है small लिए है क्या option होगा इसमें H by 3 correct answer क्या होगा H by 3 अब देखे answer बदल गया observer खुद अपने को observing नहीं कर रहा है इसलिए ऐसी घटना हुई है तो जब observer observing करता है तो half लेकिन observer observing नहीं करें तब half नहीं तो उसके लिए फिर अलग answer हो जाते उसके distance वेगेरे पर depend है sorry उसमें यह देखा जाता है कि सही में midway में है कि ना ठीक बीचों बीच अगर है तो ई घटना होती है क्या h by 3 answer होगा इसका इसमें कोई doubt नोट कीजिए क्या है